जय हिंद दोस्तों, आज मैं आपको बताने वाला हूँ सब्जेक्ट Chemistry यानी कि रसायन विज्ञान class 10th के लिए है, जो कि वेरी वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट है, वेरी वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट है। आपको क्या करना है, जो भी चीज़ आज मैं बताऊंगा, जितने भी क्वेश्चन आज बताने वाला हूँ उस सभी क्वेश्चन को मिला करके 8 प्लस करके यानी कि 16 नंबर आप अच्छे तरीके से गेन कर लीजिएगा। मैंने 8 नंबर लगाया है क्योंकि वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन मैं इसमें करवाने वाला हूँ 14, ठीक है। इसके बाद देखिए आपको जो है पूरा फुल मार्क्स मिलेंगे 95% यदि आप इस वीडियो को पूरा अंत तक देखते हैं तब। आप अगर आप वीडियो में नए हो तो एम के सी यानी Maamu ki Class को जाकर के सब्सक्राइब कर लेना है, तभी जाकर को जो है आपको वीडियो नए नए वीडियो का अपडेट मिलते रहेंगे और नोटिफिकेशन बेल को ऑल कर देना है तो नए नए वीडियो हमारे जो है आती रहेगी। अब देखिए Board Exam 2023, जो 2023 का जो प्रश्न पत्र है, जो प्रश्न मैं करवाऊंगा, क्वेश्चन जो है अब मैं इस वीडियो में जो करवाने वाला हूँ, क्वेश्चन जितने भी है मैं बता रहा हूँ 14 क्वेश्चन है। 14 क्वेश्चन जो है जितने भी मैं करवाऊंगा वो वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा और कोई बोर्ड के पेपर में आएगा ही नहीं इसके अंदर के अलावा। तो देखिए Board Exam 2023, अब देखिए मैंने कुछ लिखा है नियम, अब नहीं तो कब, यानी अब नहीं तो कब स्टार्ट करोगे पढ़ाई, मतलब अब नहीं करोगे स्टार्ट तो कब करोगे पढ़ाई स्टार्ट। यदि आप अभी से स्टार्ट करोगे तब जा कर के आप 95% ला सकते हैं, नहीं तो आप बहुत बुरे स्थिति में आ जाओगे। क्योंकि देखिए मेहनत और लकीर का फ़कीर वही बनता है जो मेहनत करता है। तो देखिए यही मौका है, अच्छे पढ़ लो मेरे बच्चे, अगर अब नहीं पढ़ोगे तो कब पढ़ोगे, तो अभी से स्टार्ट कर लीजिए। अगर आप मेरा वीडियो देख रहे हैं तो जल्दी से जा कर के पूरे वीडियो को लास्ट तक देखना है और जितने भी नोट्स मैंने बना रखा है वो सारे नोट्स को बना बना करके याद करने हैं। तो चलिए मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूं। अगर वीडियो में नए हो तो वीडियो को जल्दी से जाकर सब्सक्राइब कर लेना, देन बेल आइकन को प्रेस कर लेना और दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। तो देखिए मैंने यहाँ पर भी लिख लिया Board Exam। पहला क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, सबसे पहला क्वेश्चन है pH पैमाना क्या मापता है, उदासीन अम्लीय तथा क्षारीय विलयनों के pH मान का परास बताइए। ये वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है बोर्ड के लिए। ये क्वेश्चन आपको पैमाना के अकॉर्डिंग इसको माप करके जितने भी है 14 सेंटीमीटर का है, 15 सेंटीमीटर का, वैसे छोटी वाली पैमाना आता है, उस पैमाना के अकॉर्डिंग इसको माप लेनी है और ऐसी गिनती काउंट कर लेनी है। आंसर आपको आंसर लिखना है, जैसे 0 1 2 3 से लेकर कितने तक करना है, 14 तक, यानी 14 तक। अगर आप सीबीएसई बोर्ड में हैं तो भी वीडियो देखिए, यदि आप यूपी बोर्ड में हैं तो भी वीडियो देखिए, दोनों के लिए बेस्ट है। पेपर में यही प्रश्न जो आता है। तो देखिए सबसे पहले 0 से लेकर के अगर देखेंगे 6 तक, तो यहाँ 6 तक देखेंगे तो ये कौन सा है हमारा, ये जो है हमारा अम्लीय है, ठीक। इसके बाद 8 से लेकर 7 को अभी छोड़ दीजिए आप, 8 से लेकर के यानी 14 तक देखिए तो ये हमारा क्या है, क्षारीय है।
इसके बाद शुद्ध जल का pH मान कितना होता है? तो देखिए शुद्ध जल का pH मान हमारा होता है सेवन। पेपर में ऐसे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं, शुद्ध जल का pH मान कितना होता है? तो सेवन होता है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलिए। आपको इसी प्रकार से मैं बता रहा हूँ जो जो क्वेश्चन नोट कर लेनी है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर टू। ये क्वेश्चन जो है, ये क्वेश्चन कह रहा है एक विलयन में हाइड्रोक्लिक्स आयन का सांद्रण एक गुना दस की पावर माइनस चौदह मोल प्रति लीटर है, इस विलयन का pH मान ज्ञात कीजिए। मैंने जो है इसमें अच्छे तरीके से pH मान निकालना सिखा दूंगा, अगर आप वीडियो को अच्छे से देखोगे तो। तो देखिए pH मान, कोई सा भी pH मान, कैसा भी pH मान हो, आराम बड़े ही इजीली से याद करके और निकाल सकते हो। तो कैसे देखिए, हाइड्रोक्लिक्स आयन, जैसे यहाँ पर लिखा है हाइड्रोक्लिक्स आयन का सांद्रण एक गुना दस की पावर माइनस दस लिखा हुआ है, तो आपको हाइड्रोक्लिक्स आयन को सांद्रण को किससे प्रदर्शित करते हैं? तो H plus के से प्रदर्शित करते हैं। H plus बराबर एक गुना दस की पावर माइनस दस इंटू बराबर पी एच। पी एच मान हमें ज्ञात करना है क्यों, क्योंकि यहाँ पर लिखा हुआ है pH मान। इसके बाद देखिए सूत्र आपको यही याद करना है, H plus बराबर एक गुना दस की पावर माइनस पी एच। ये वाला जो है हमारा फॉर्मूला है, इसको अच्छे तरीके से नोट कर लीजिए और इसको याद कर लीजिए। इसके बाद देखिए H plus का है, H plus का मान हमने यहाँ लिखा था एक गुना दस की पावर माइनस दस, इसे यहीं उतार देना है, बराबर एक गुना दस की पावर माइनस पी एच। तो क्या करना है, घातों की तुलना करने पर, घात का मतलब हो गया ये दस माइनस का और ये माइनस का पी एच, तो घातों की तुलना कर लिया, पहले हमने माइनस का दस लिया, फिर बराबर यानी इज इक्वल टू माइनस का पी एच, माइनस से माइनस कैंसिल, तो P H is equal to ten, यानी कि हमारा pH जो निकल के आया टेन है। लेकिन अगर इसी क्वेश्चन में पूछ लिया जाता कि ये क्षारीय है, अम्लीय है या शुद्ध है, तो आपको बताना होगा ये टेन जो है हमारा क्षारीय है, क्योंकि ये सेवन से अधिक है, इसलिए यह क्षारीय है, क्षारीय विलयन है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं और आपको अच्छे से समझा देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में हमारा ये सूत्र है, इसका सूत्र पहले देख लीजिए। ये सूत्र, एक सूत्र ये भी है, H plus multiply O H minus बराबर वन गुना दस की पावर माइनस चौदह, ये भी फॉर्मूला है, आप इसको नोट कर लीजिए, तभी जा कर के आपको समझ में आएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री, और आपको अच्छे से दिखा देते हैं। तो देखिए मैंने क्वेश्चन इसमें काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन लिख लिया है और सारे क्वेश्चन आपको करवा दूंगा ए टू जेड, तो आपको जो है अच्छे से समझ लेनी है। तो देखिए प्रश्न नंबर हमारा तीन है, क्वेश्चन नंबर तीन है, एक अम्लीय विलयन का pH मान पाँच है तो हाइड्रोजन आयन का सांद्रण H plus की गणना कीजिए। तो बहुत ही सिंपल है, हमें फॉर्मूला याद होना चाहिए, H plus बराबर एक गुना दस की पावर माइनस पी एच, ये फॉर्मूला है, ये अच्छे से याद कर लेनी है। इसके बाद देखिए H plus बराबर एक गुना pH मान की जगह पर हमें फाइव लिख देना, अगर pH मान यहाँ फाइव दिया है तो, तो यही हमारा राइट आंसर है। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, और देखिए अच्छे से क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर फोर में क्या कह रहा है, हाइड्रोजन आयन का सांद्रण क्या है। एक विलयन में हाइड्रो ऑक्साइड आयन का सांद्रण एक गुना दस की पावर माइनस आठ मोल प्रति लीटर है, इस विलयन का pH मान ज्ञात कीजिए।
ठीक है। इसके बाद देखिए सबसे पहले हमें ये देखना है OH को हम किससे प्रदर्शित करते हैं। यदि हाइड्रोक्साइड आयन का सांद्रण कहीं दिया है तो इसको OH माइनस से प्रदर्शित करते हैं। यहाँ पर हमने लिख लिया एक गुना दस की पावर आठ मोल प्रति लीटर। ठीक, इसके बाद हमें क्या ज्ञात करना है, pH मान। तो हमने लिख लिया यहाँ pH मान, फॉर्मूला ये है, ये हमारा क्या है फॉर्मूला, नहीं तो हिंदी में सूत्र। तो ये सूत्र याद कर लेनी, H plus O H minus बराबर एक गुना दस की पावर माइनस चौदह, ये फॉर्मूला है। हमें पता है H plus का और OH का मान जो यहाँ दिया हुआ है, ये मान हमने यहाँ पर पुट कर लिया, मैंने लिख लिया, बराबर एक गुना दस की पावर चौदह। अब ये एक गुना दस की पावर चौदह ऊपर जाएगा और ये नीचे आ जाएगा, H plus का ऐसे ही रहेगा। इसके बाद देखिए इसको हम काट देंगे, ये जो दस की पावर आठ है ये ऊपर जाएगा तो ये प्लस का आठ हो जाएगा, और ये देखिए ये H plus का ऐसे ही रहेगा, तो इसमें से चौदह में से आठ गया तो छः, तो H plus का बराबर एक गुना दस की पावर माइनस चौदह। अब यहाँ देखिए ये वाला फॉर्मूला pH वाला फॉर्मूला लगा देना है, ये भी सूत्र है। अब इसके बाद H plus का है तो वन गुना दस की पावर माइनस सिक्स, कहाँ से ये लिया हमने, यहाँ से, ये वाला जो मान है हमने यहाँ रख दिया। इसके बाद ये फॉर्मूला लिखना है माइनस पी एच। अब घातों की तुलना करने पर माइनस सिक्स ये लिखना है और माइनस का पी एच, तो माइनस का सिक्स माइनस माइनस कैंसिल, तो pH बराबर छः, तो राइट आंसर हमारा छः हो गया। तो ये इसमें ये भी लिखा रहेगा कि ये क्षारीय अम्लीय है, कौन सा है ये, तो हमें बताना है कि ये अम्लीय है क्योंकि ये सात से कम है, इसीलिए ये अम्लीय है। तो आप इसको नोट कर लीजिए जल्दी से जा कर के नोट कॉपी में। और नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, देखिए next question number five, next question number five है, यह विलयन में H plus की मात्रा जो है चार पॉइंट जीरो इंटू दस की पावर नौ मोल प्रति लीटर है, तो जिसका विलयन, विलयन का pH मान ज्ञात कीजिए। pH मान आप अच्छे से सीख जाओगे अगर ये वीडियो को अंत तक देखोगे तो। विलयन की प्रकृति क्या है, तो देखिए H plus का ये दिया हुआ है, जीरो की कोई वैल्यू नहीं, तो चार गुना दस की पावर नौ मोल प्रति लीटर। फिर H plus का pH का फॉर्मूला लगा दीजिए, और फिर इसके बाद देखिए हमने H plus की जगह पर ये लिख लिया मान, जो मान लिखा है, इसके बाद ये और घातों की तुलना कर दो तो ये हो जाएगा माइनस का नौ बराबर माइनस का pH, minus से माइनस कैंसिल, तो ये pH बराबर क्या हो जाएगा हमारे पास, pH is equal to nine, right answer हो जाएगा, यही हमारा आंसर है। अब ये बताना है कि ये क्षारीय है अम्लीय है, तो ये हमारा क्षारीय, क्षारीय है। क्यों? क्योंकि क्षारीय इसलिए क्योंकि हमारा सात से अधिक है। अगर आपसे क्वेश्चन में पूछा जाता है शुद्ध जल का pH मान कितना है तो सात है। अगर आपसे क्वेश्चन में ये पूछा जाता, पूछा जाता है उदासीन का आ, आ, कितना है, तो उदासीन जो रहेगा वो भी हमारा सात ही होता है। ठीक, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं और आपको इसी प्रकार से स्पष्ट पूर्वक सब कुछ दिखा देते हैं। देखिए बहुत अच्छे से नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स्थ। सिक्स्थ में क्या है हमारा, pH का परिभाषा दीजिए, इसका हाइड्रोजन आयन में क्या संबंध है। ये वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बोर्ड के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। ठीक है, अब क्या करना है, इसका pH का परिभाषा क्या है, तो हमें pH मान का परिभाषा बहुत अच्छे से लिख लिया है, आपको भी लिख लेना है इसी प्रकार से आंसर में। pH अम्लों एवं क्षारियों के जलीय विलयन में हाइड्रोजन आयनों का सांद्रण मापने की इकाई को pH मान कहते हैं। बहुत इजी है, आप इसको जल्दी से नोट कर लीजिए और याद कर लीजिएगा। H plus का पहला फॉर्मूला ये, दूसरा फॉर्मूला ये, दोनों फॉर्मूला ये लिख देना है, ये हमारा कंप्लीट हो जाता है। इसी में आपको जो है अच्छे तरीके से चार मार्क्स दे देंगे। तो ये पूरा अच्छे तरीक़ों से लिखोगे तभी देंगे, नहीं तो आपका गलत हो सकता है। देखिए क्वेश्चन नंबर जो बहुविकल्प में आता है, ये क्वेश्चन नंबर सेवन, अम्लीय विलयन का pH मान क्या है? तो अम्लीय विलयन का pH मान जो है सात से कम है, क्योंकि अम्लीय है, अम्लीय विलयन का pH मान सात से कम है तो हमने सात से कम लिख लिया, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट, एक विलयन में हाइड्रोक्साइड आयन का सांद्रण एक गुना दस की पावर माइनस बारह मोल प्रति लीटर है, तो इस विलयन का pH मान क्या होगा? तो सिंपल तरीका है, H plus का दिया हुआ ये pH मान निकालना है, फॉर्मूला फिर से वही लगाना है, H के जगह पर हमने ये लिख दिया, H plus की जगह पर ये ऐसे ही रहेगा, घातों की तुलना करने पर माइनस बारह और माइनस का pH, माइनस से माइनस कैंसिल, तो बारह pH बराबर माइनस pH बराबर बारह आंसर। तो बताइए बारह कौन सा अम्लीय है, क्षारीय है? तो ये हमारा जो है क्षारीय है, क्यों? क्योंकि सात से अधिक है, इसीलिए क्षारीय है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं और आपको अच्छे से दिखा देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा बहुविकल्प क्वेश्चन, ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन है। सल्फ्यूरिक अम्ल में अम्लीय हाइड्रोजन और परमाणुओं की संख्या कितनी है या क्या है? तो देखिए ये जो सल्फ्यूरिक अम्ल में अम्लीय हाइड्रोजन परमाणुओं की जो संख्या होती है वो दो होती है। अच्छे से याद कर लेनी है, very very most important question बता रहा हूँ। अब देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा दसवां, ये भी ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन है। पेयजल को जीवाणु रहित करने में प्रयोग किया जाता है, तो देखिए ब्लीचिंग पाउडर, ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक सूत्र होता है C A O C L two, C A O C L two, bleaching powder का रासायनिक सूत्र और ब्लीचिंग पाउडर दोनों याद कर लीजिए, ठीक है, नाम। अब इसके बाद देखिए क्वेश्चन नंबर ग्यारहवां, लास्ट ये ग्यारहवां क्वेश्चन है, और भी क्वेश्चन चौदह तक मैंने बताया, चौदह के चौदह पूरे करवाऊंगा। ग्यारहवां क्वेश्चन है, खाने का सोडा का रासायनिक सूत्र क्या है? तो N A H C O three, N A H C O three, ये आपको अच्छे तरीके से याद कर लेनी है, वेरी वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं और आपको अच्छे से स्पष्टपूर्वक दिखा देते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा बारहवां, देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा बारहवां। तो बारहवें क्वेश्चन जो है हमारा, बेकिंग सोडा को गर्म करने में कौन सी गैस निकलती है? बेकिंग सोडा को जब गर्म करते हैं तो कौन सी गैस निकलती है उसमें से? सी ओ टू, कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक। आपको अच्छे से याद कर लेनी है, ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन जो है बीस क्वेश्चन आने वाला आपकी बार, तो अच्छे से याद कर लेनी है। क्वेश्चन नंबर तेरह यानी कि थर्टीन, अम्लीय वर्षा के जल जल का संभावित pH मान कितना होता है? जो बारिश होता है अम्लीय वर्षा, उसकी जो pH मान होती है वो कितनी होती है? तो देखिए बावन होती है उसकी pH मान, ठीक। इसके बाद क्वेश्चन नंबर है फोर्टीन, ठीक, 14, 15, 16 तक बताने वाला हूँ। देखिए मैंने 14 तक बताया था लेकिन 16 तक लिख लिया हूँ इसमें। अब देखिए क्वेश्चन नंबर है 14, बेकिंग पाउडर, बेकिंग पाउडर खाने का सोडा का रासायनिक सूत्र, नाम एवं अनुसूत्र क्या है, इसको बनाने की विधि एवं दो भौतिक गुण तथा दो रासायनिक गुण और समीकरण देते हुए लिखिए। बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है Board Exam के लिए और आपको इसी प्रकार से ये क्वेश्चन को नोट कर लेने हैं और याद भी करने हैं। मैंने इसका आंसर भी लिख रखा है। तो देखिए आंसर में आपको क्या करना है, रासायनिक नाम सोडियम कार्बोनेट तथा अनुसूत्र N A H C O three है, ठीक, इसी प्रकार से लिखना है। इसके बाद आपको बनाने की विधि लिखना है। यह सोडियम हाइड्रोक्साइड के सांद्रण विलयन में अधिक मात्रा में कार्बन डाइऑक्साइड गैस सी ओ टू प्राप्त होता है, ठीक है। फिर इसके बाद रिएक्शन लिखने हैं। ये दोनों रिएक्शन जो अच्छे से आपको याद भी कर लेने हैं और लिख लेने भी है। देखिए two N A O H plus C O two के साथ अभिक्रिया कराने पर हमारा N A two C O three plus N plus N two O ये प्राप्त होता है। फिर N A two C O three plus H two O plus C O two यानी जल और कार्बन डाइऑक्साइड के साथ अभिक्रिया कराने पर हमारा ये प्राप्त होता है two N A H C O three, ठीक। जो चीज़ हमने यहाँ पर लिखा है यही चीज़ हमें प्राप्त हो गया, ठीक है। अब इसके बाद इसका जो गुण भी लिखने हैं, गुण कौन कौन सी होती है, तो देखिए गुण है हमारा, यह एक सफ़ेद क्रिस्टलीय जल में अल्प विलय पदार्थ होता है। एक ये लिख ले हैं, दो मैंने लिखा था। इसका जल विलयन अम्लीय होता है। इसी प्रकार से आपको पंद्रहवां और सोलहवां क्वेश्चन खुद से याद करनी है और नोट कॉपी में नोट कर लेनी है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, ब्लीचिंग पाउडर का रासायनिक नाम, बनाने की विधि एवं एक रासायनिक गुण लिखिए जो संबंधित समीकरण भी दीजिए, इसकी संबंधित समीकरण भी लिखने हैं। Very very most important question है। अगर आप इसका आंसर नहीं लिख पाओगे तो मेरे कमेंट सेक्शन में जाकर के कमेंट कर देना, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन है हमारा, प्लास्टर ऑफ पेरिस किसे कहते हैं, इसे बनाने की विधि, गुण एवं उपयोग भी बताइए और रासायनिक समीकरण भी दीजिए। तो ये भी क्वेश्चन है। सोलह क्वेश्चन मैंने इस वीडियो में आपको अच्छे तरीके से बताया है और साथ ही साथ आपको नोट भी कर लेनी है जितने भी क्वेश्चन बताया है। अब वीडियो को स्किप नहीं कीजिएगा बिल्कुल भी। अगर वीडियो हमारा जो है अच्छा लगा, पसंद आया तो एक छोटा सा प्यारा सा लाइक कर दीजिए और एक प्यारा सा कमेंट कर दीजिए। अगर वीडियो जो, अगर वीडियो में आप नया देख रहे हो अभी तो वीडियो को जा कर के सब्सक्राइब भी कर लेना है, जिससे कि क्या है कि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोगों के पास मिलती रहे फ्रेंड। तो इसी के साथ चलिए मैं अपने वीडियो को समाप्त करता हूँ और, और इसी के साथ वीडियो को तो समाप्त कर ही रहा हूँ। और एक चीज़ और बताना चाहता हूँ, जैसे कि आज मैंने जो बताया है पार्ट वन है ये, ठीक है, पार्ट वन, पार्ट वन है, ठीक, पार्ट वन में बताया। अगर वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को, अ, सब्सक्राइब जरूर कर देना। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। Thanks for watching.